नमस्कार, स्वागत है हमारे आज के इस video में। मैं akshay shukla, आप देखें technical akshay YouTube channel. दोस्तों Subscribe के Subscribe कर लीजिए, साथ में बेल आइकन क्लिक कर दीजिए। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने airtel dth में किसी भी चैनल को रिमूव कैसे कर सकते हैं ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से। जी हाँ दोस्तों, कई बार क्या होता है कि हमारे चैनल में dth में कुछ ऐसे चैनल ऐड होते हैं जिसे हम देखते ही नहीं, फालतू के चैनल ऐड होते हैं और जो चैनल ऐड है उनके पैसे देने पड़ते हैं, हमें रिचार्ज करवाने पड़ते हैं, तो रिचार्ज जो हमारा वो महंगा होता है। तो इन फालतू चैनल को जो आप नहीं देखते उसे आप रिमूव करके अपने रिचार्ज का पैसा बचा सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि आप कैसे फालतू के चैनल जो आप नहीं देखते उसे आप रिमूव कैसे कर सकते हैं और रिचार्ज का पैसा आप कम कैसे कर सकते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो हमारे एंड तक जरूर देखें। तो चलिए बिना समय फिर आप वीडियो शुरू करते हैं, आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस दिखाते हैं, बताते हैं। वीडियो शुरू करने पर छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज़ लाइक कर दीजिए। लाइक कर थोड़ा अच्छा लगता है और वीडियो में मजा आता है, प्लीज़ लाइक कर दीजिए। यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले आपको airtel thanks app download करना है। डाउनलोड करके ओपन करना है। यहाँ पे अपना एक mobile number डाल देना है। mobile number आप यहाँ पे कोई भी डाल सकते हैं पहले। उसके बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे, नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ डाल देंगे और सिंपली लॉगिन पर क्लिक करेंगे। mobile number अगर उसी फ़ोन में लगा होगा तो ओटीपी अपने आप ही ले लेगा। ये ओटीपी डाल के लॉगिन करेंगे, यहाँ पे इस तरह से आएगा। यहाँ परमिशन देनी है, अलाउ कर देना है, कुछ परमिशन मांग रहा है, इसे अलाउ कर देता हूँ मैं, अलाउ कर देता हूँ दो बार। और उसके बाद हमारी airtel dth का जो डिटेल है ये यहाँ पे दिखा देता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे dth लिखा हुआ है और यहाँ पे 16 दिन का वैलिडिटी है हमारे, 325 चैनल टोटल हैं जो हमारे इसमें ऐड दिखा रहा है। अगर आपका mobile number से dth ID link होगा तो यहाँ पे डिटेल दिखा देगा अपने आप, जो है dth यहाँ ऐड हो जाएगा। अगर mobile number से जो आपने mobile number डाला उससे dth link नहीं होगा तो यहाँ पे आपको नीचे आना है, यहाँ शॉर्टकट वाले ऑप्शन में यहाँ एक ऑप्शन है ऐड एग्जिस्टिंग कनेक्शन का, सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ dth select कर लेना है और फिर आप यहाँ पे dth ID अपना डाल देंगे, जो भी आपका dth ID होगा, फॉर एग्जांपल कुछ इस तरह से डालेंगे। उसके बाद यहाँ रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करेंगे, आपके रजिस्टर्ड mobile number पे ओटीपी भेज देगा ये, और वो ओटीपी यहाँ पे डाल देना है। लॉगिन हो जाएंगे, आपकी dth ID जो है वो ऐड हो जाएगी ऊपर कुछ इस तरह से, जैसे मेरी पहले से ऐड है यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब इस तरह से आपकी dth ID add हो जाएगी। अब आपको हम बताते हैं कि किसी भी चैनल को आप रिमूव कैसे कर सकते हैं, अपने dth को मतलब मैनेज कैसे कर सकते हैं। सिंपली इसके dth के ऊपर क्लिक कर देना है और उसके बाद में यहाँ पे माई अकाउंट्स पर क्लिक कर देना है। पहला ऑप्शन my accounts पर क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना टोटल हमारा प्लान है, जो dth ID यहाँ पे लिखा हुआ है। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं दो सौ उन्नीस रुपये पर मंथ का हमारा जो प्लान है, 325 चैनल जिसमें हम देखते रहे हैं। अभी हमारा सोलह सोलह दिन का वैलिडिटी बचा हुआ है और बैलेंस एक सौ बीस रुपये चौहत्तर पैसे बचा हुआ है। तो यहाँ ऊपर जो डिटेल दिख जाएगी आपकी कि कितना का प्लान है मंथली और कितना चैनल आप देखते हैं।
और कितना दिन का वैलिडिटी वगैरह बचा हुआ है। तो चैनल को रिमूव करने के लिए अब यहाँ पे हम जो प्रोफाइल का आइकन है सिंपली इसके ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद में यहाँ हम माई सर्विसेज पर क्लिक करेंगे। माई सर्विसेज के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ हमारे चैनल का डिटेल दिखा देता है और यहाँ पे दिखा देता है कि कितना जो है बैलेंस है और कितना चैनल इसमें ऐड है, टोटल कितने दिन की वैलिडिटी है। यहाँ सिंपली हम मॉडिफाई चैनल पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में हम आपको बताते हैं कि कैसे हम इसमें चैनल रिमूव कर सकते हैं किसी भी चैनल को। अब यहाँ पे जो चैनल हमारे इसमें ऐड होंगे वो ऊपर यहाँ पे चार कैटेगरी के चैनल हैं और यहाँ पे दिखा रहा है चार टैब अलग-अलग दिए हैं। यहाँ सिंपली हम अला कार्ट पर सिलेक्ट रखेंगे और उसके बाद में जो भी ये सिंगल सिंगल चैनल होते हैं वो अला कार्ट में होते हैं और जो चैनल जिस भी कैटेगरी, यहाँ देखिए अलग-अलग नीचे कैटेगरी का आपको चैनल मिलेगा, जैसे Hindi, Punjabi, Telugu, devotional, Malayalam, information, Kannada, sport वगैरह के सभी यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरी के चैनल, मतलब अलग-अलग कैटेगरी बनाया हुआ, ठीक है, लैंग्वेज के हिसाब से। तो यहाँ पे हम सिंपली न्यूज़ वाले पे आते हैं। यहाँ न्यूज़ वाले में अब ये जो चैनल यहाँ पे ऊपर दिख रहे हैं जो न्यूज़ के चैनल हैं, अभी इनमें टिक नहीं है, तो इस पर हम अगर टिक करेंगे तो यहाँ पे ऐड करना होगा, तब टिक करेंगे। अब जो चैनल इसमें टिक दिखा रहा है वो समझ लो हमारे इसमें ऐड है पहले से, यहाँ देखिए टिक दिखा रहा है और ये चैनल ऐड है। अब इसे हम रिमूव करना चाहते हैं, मान लो हम इसे देखना नहीं चाहते, ठीक है, फॉर एग्जांपल इस चैनल को मैं नहीं देखना चाहता हूँ इंडिया टुडे, तो इसके ऊपर सिंपली क्लिक करूँगा, इसे अनटिक करूँगा और उसके बाद यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा हमारे सामने पॉपअप में। अब यहाँ क्या रिमूव का बटन है ब्लैक में, रिमूव पर क्लिक करेंगे। अब रिमूव पर क्लिक करने के बाद में सिंपली यहाँ देखिए अनटिक हो चुका है, ये ये रिमूव हो चुका है, लेकिन अभी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ। इसी तरह अगर इसे भी मैं रिमूव करना चाहता हूँ, क्योंकि ये उड़िया चैनल है, मुझे समझ नहीं आती ये लैंग्वेज, फालतू में ऐड है, ठीक है, इसे भी मैं यहाँ पर रिमूव कर देता हूँ। अब जो भी चैनल आप रिमूव करना चाहते हो उसके ऊपर सिंपली इस तरह से क्लिक करेंगे, उसके बाद रिव्यू पर क्लिक करेंगे। अब रिव्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखा देगा कि पहले आपका कितना चैनल था, तीन सौ पच्चीस चैनल मेरा पहले था, दो सौ उन्नीस रुपये मंथली प्लान था, और उसके बाद में अभी कितना चैनल होगा ये यहाँ पे डिटेल दिखा देगा। सिंपली हम यहाँ पे कंफर्म पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में ये चैनल जो है रिमूव हो जाएगा। यहाँ देख सकते हैं प्लान अपडेटेड सक्सेसफुली, और ये चैनल हमारे जो है इस तरह से रिमूव हो जाएंगे डीटीएच से, फालतू के चैनल रिमूव हो जाएंगे और प्लान जो है कम हो जाएगा। अभी यहाँ पे देखिए तीन सौ पच्चीस ही दिखा रहा है, अपडेट नहीं हुआ। इसे हम एक बार बंद करके इस ऐप को और दोबारा ओपन करेंगे तो ये अपडेट हो जाएगा कुछ देर में। अभी भी उतना ही बता रहा है, अभी ये थोड़ी देर में मतलब दो चार मिनट लगते हैं इसको अपडेट होने में, और फिर रिमूव हो जाएगा चैनल, और उसके बाद आपका प्लान भी कम हो जाएगा। जो रिचार्ज का जैसे हमारा दो सौ उन्नीस रुपये पर मंथ का है, तो आपका जितना भी होगा वो जितने की आप जितने अमाउंट का चैनल रिमूव करेंगे उतना अमाउंट कम हो जाएगा। आपका फालतू चैनल जो है वो रिमूव कर सकते हैं। अब चैनल को ऐड कैसे कर सकते हैं, पूरे चैनल को मैनेज कैसे कर सकते हैं, पूरा जो है प्लान मॉडिफाई कैसे कर सकते हैं, इस पर मैंने पहले वीडियो बनाया है, वो वीडियो आप देख सकते हैं अगर आप जानना चाहते हैं सब तो।
तो इस video में हमने यही बताया कि आप सिंगल चैनल कैसे रिमूव कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ video आपको पसंद आए। Video पसंद आए तो लाइक कीजिए इस video को, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ Share जरूर कीजिए इस video को। आज के इस video में इतना ही। Thank you, जय हिंद।